अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को subscribe जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।
नमस्कार, मैं हूं महक शर्मा और इस वक्त आप ये लाइव तस्वीरें देख रहे हैं हरियाणा के Karnal से। और इस वक्त हम मौजूद हैं Karnal के मुगल कैनाल में, जहां पर जो डॉग आप देख रहे हैं ये फीमेल पग है, जो ब्रीड है इसकी वो पग है। और आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा डॉग है, बहुत ही प्यारी फीमेल डॉग है। और आप देख सकते हैं कि काफ़ी मायूस भी नज़र आ रही है, क्योंकि मैं आपको बताना चाहूँगी कि मुगल कैनाल में जिस शॉप पर हम हैं वहाँ के जो ऑनर हैं, वहाँ के जो लोग हैं, उन्होंने इस कहीं ना कहीं इस डॉग को बचाया भी है, क्योंकि अपनी ही शॉप के बाहर उन्होंने मुगल कैनाल में देखा था कि दो लड़के हैं, साइकिल पर थे वो, और इस डॉग को उठाकर वो लेकर जा रहे थे। इनको कहीं ना कहीं शक हुआ कि ये डॉग इनका नहीं हो सकता, किसी अच्छे परिवार में ये डॉग है, अच्छे परिवार से है। और फिर उन्होंने उस उन लड़कों से भी बातचीत की और उसके बाद उन्होंने इस डॉग को अपनी शॉप पर रखा है। तो अपील आप सभी लोगों से ये रहेगी, वीडियो को इतना ज़्यादा शेयर करें ताकि जो ये मायूस डॉग है फिर से खुश हो जाए। हालांकि इतना ज़्यादा मुझे तो नहीं मालूम इस डॉग के बारे में, लेकिन आप खुद समझ सकते हैं, जो डॉग लवर हैं कहीं ना कहीं वो ज़रूर समझ सकते हैं कि क्या पेन होता है एक डॉग का भी जब वो अपने परिवार वालों से कहीं बिछड़ कर दूर चला जाता है। लेकिन बड़ी बात यह है कि जो ये लोग यहाँ पर मौजूद हैं ये काफ़ी अच्छे हैं, क्योंकि इन्होंने अपनी शॉप पर सुबह से इनको इस डॉग को यहाँ पर रखा है। और बड़ी बात यह है कि तीन बजे, क्योंकि दुकानें शॉप सब कुछ बंद हो जाता है, तो तीन बजे मार्केट बंद हो जाएगी, इनको भी परेशानी ज़रूर होगी। ये डॉग कहाँ रखेंगे, इनको अपने घर कहीं ना कहीं शायद इसको लेकर जाना पड़ेगा, तो ये बड़ी समस्या हो जाएगी। लेकिन अपील आप सभी लोगों से ये यही रहेगी, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा इस वजह से शेयर करें ताकि अगर किसी का कोई फीमेल डॉग जो पग डॉग है वो मिसिंग हो तो दिए गए नंबरों पर संपर्क करें। एक बार इनसे भी नाम वाम जानेंगे और इनसे भी नंबर भी जानेंगे। सर, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम नितेश वर्मा है।
हम्म
And early morning nine thirty के अराउंड मैंने इस पग को दो लड़कों के पास देखा था, साइकिल पे लेकर जा रहे थे और थोड़ा डाउट हो रहा था मेरे को। एक्चुअली वो अपनी आइडेंटिफिकेशन भी हाइड कर रहे थे। मैंने उनसे डिटेल्स वगैरह मांगी कि कहाँ से हैं ये, कहाँ कहाँ।
कैसे आपको डाउट हुआ?
एक्चुअली उन्होंने जिस तरीके से कैरी किया हुआ था वो ये था कि कहीं से उठाकर लेकर आए हुए हैं और ये जल्दी जल्दी में लेकर जा रहे हैं।
हम्म अच्छा,
बट मैंने उनको जाकर रोका और उनसे पूछा कि ये कहाँ से लाए हो, तो वो थोड़ा हड़बड़ा गए।
तो कोई फोटो वगैरह भी आपके पास?
हाँ, मैंने फ़ोटो इनकी बच्चों की क्लिक करी थी जो ये लेकर जा रहे थे, तो मेरी उनसे डिस्कशन हुई थी, तो उन्होंने कहा था कि हम करण
तो उनके हाव भाव, उनकी बॉडी लैंग्वेज से आपको ऐसा लग रहा था?
थोड़ा हिडन में थे एक्चुअली वो दोनों ही अपने मतलब।
हम्म ये आप देख सकते हैं तस्वीर कि किस तरीके से जो दो लड़के थे, ये दो लड़के थे और किस तरीके से आप देख सकते हैं साइकिल पर सवार होकर इस पग डॉग को, फीमेल डॉग है, इसको लेकर जाने की कोशिश करे थे।
हाँ जी, हाँ जी।
जो ये शॉप वाले हैं मुगल कैनाल में, इन्होंने ये जानकारी दी है कि इनको ऐसा संदेह हुआ कि शायद ये डॉग इनका नहीं हो सकता, क्योंकि ये हड़बड़ाहट में आगे जा रहे थे, हैंडलिंग में इनको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही थी, क्योंकि जिनका डॉग होता है उनको काफ़ी अच्छे से पता होता है कि डॉग को हैंडल किस तरीके से करना है, डॉग को किस तरीके से कैरी करना है। और सबसे बड़ी बात आप देख सकते हैं सुबह से ही ये यहाँ पर है, शॉप पर है और काफ़ी ज़्यादा मायूस लग रहा है, काफ़ी ज़्यादा मायूस लग रही है ये।
ये सुबह से ही एक्चुअली इसको मिल्क भी दिया है हमने और पानी वगैरह ब्रेड वगैरह भी मैंने ऑफ़र किया हुआ है इसको, बट वही स्टिल है कि मतलब अभी कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा।
हम्म ओके।
तो अभी तीन बजे का हमारा क्लोजिंग टाइम रहता है, तो इसी वजह से हमने आपको कांटेक्ट किया है।
हम्म हम्म
तो बस यही है कि एक बार मिल जाए, क्योंकि मैंने उन लड़कों को भी बोला था कि अगर आप इसके ऑनर हैं या आप कहीं से भी लाए हो, ऑनर से ही लाए हो, तो आप उनको यहाँ बुला लीजिए, अपनी आइडेंटिफिकेशन दिखा के आप ले जा सकते हैं।
तो लड़कों से क्या जानकारी मिली उनको, ये कहाँ मिले?
नहीं, लड़के पता नहीं कहाँ के थे, और बस जैसे ही मैंने उनसे पूछताछ शुरू करी तो उन दोनों के वहाँ से ये छूट कर सीधा ये हमारे पास ही आकर बैठ गया था।
हम्म हम्म हम्म
तो बस वही है कि अब ये है कि ये सही जगह पहुँच जाए अपने, so it will be fine for us.
हम्म कहीं ना कहीं ये भी मिस कर रहा है अपने परिवार वालों को, जहाँ जिस घर में ये रहता होगा उन लोगों को।
मैं लग नहीं लग तो रही है, अब ये पग तो है ही, अब फेवरेट तो सभी का ही होता है।
फेवरेट सभी का होता है और बड़ा क्यूट सा भी है।
हाँ जी। जी जी।
फीमेल है, खैर मैं तो इसको मेल बनाकर बोल रही हूँ, लेकिन ये फीमेल है, फीमेल ही है।
हाँ जी, फीमेल है।
हम्म तो कुछ खाया पिया इसने सुबह से?
हाँ, सुबह से अभी कर ही रहे हैं, मतलब दूध भी दे रहे हैं, पानी भी दे रहे हैं, ब्रेड वगैरह ये ऑफर कर ही रहे हैं।
हम्म हम्म
अब वही है कि बस चुप ही बैठी हुई है यहीं हमारे क्लासरूम्स में ही।
हम्म आप भी डॉग लवर हैं शायद इस वजह से।
हाँ हाँ बिल्कुल, हमारे फ्रेंड के पास भी था, तो बस वही है कि ये ठीक है, एक हेल्पिंग हैंड हो जाएगा कि अगर अपने ओनर के पास पहुंच जाता तो हमारे लिए बेटर है ये।
हम्म हम्म तो उन लड़कों ने कुछ बताया कि उन्होंने कहाँ से इसको कैरी किया था?
लड़कों ने बताया कि लड़कों ने बताया कि मैं अपने फ्रेंड से लेकर आया हूँ, करणताल लोकेशन बताई थी कि करणताल से लेकर आए हैं। और मैंने उनके मैंने उनको बोला कि आप उस जिससे भी लाए हो उसका कांटेक्ट नंबर दे दो, मैं एक बार बात कर लेता हूँ।
अच्छा।
मेरे साथ महावीर जी भी थे, तो उन्होंने भी पूरी इंक्वायरी ली बच्चों की।
हम्म तो ऐसा कुछ ऐसा कुछ स्पेशल मार्क वगैरह भी है जिससे अगर कोई सामने आता है कहता है, क्योंकि देखिए बहुत सारे हज़ारों लोग इस वीडियो को देखेंगे, इस कवरेज को देखेंगे, और बहुत सारे लोग डॉग लवर भी होते हैं, बहुत सारे लोग ट्राई करेंगे कि हम इसको अडॉप्ट ही कर लें एक तरीके से, लेकिन वो गैर कानूनी होगा।
तो उसके बाद फिर हाँ जी।
क्यों? क्योंकि जिसका है उन तक ये पहुंचाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
देखो मैम, मैं तो बस यही बोलूँगा, जिनका भी डॉग होगा definitely they will be having any
hmm जी जी।
identification proof. उनके पास कुछ लेटर भी होगा इसका, जब भी इन्होंने परचेज़ किया होगा तो वहाँ से लेटर वगैरह मिला होगा।
हम्म एग्जैक्टली। और अच्छा, जिनके घर में डॉग्स वगैरह होते हैं, अमूमन देखा जाता है कि एक परिवार का सदस्य जैसा होता है, और लोग जब कभी देखा जाता है कि डॉग की मृत्यु भी हो जाती है तब भी बहुत लोग खाना भी छोड़ देते हैं, घर में बहुत ज़्यादा मातम हो जाता है, तो कहीं ना कहीं कनेक्शन बहुत ज़्यादा होता है और फोटोग्राफ्स भी लेते हैं लोग साथ में।
ये अभी आप देख अभी आप एग्जैक्टली आप देख सकते हैं अभी जिस पोजीशन में है, सुबह से ही इसी पोजीशन में ही है जैसे।
हम्म, तो मतलब कहीं ना कहीं मायूस लग रहा है काफ़ी।
बिल्कुल।
हम्म, तो इसकी मायूसियत को आप खुशी में बदल सकते हैं अगर आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करेंगे।
तो बस ये है कि
दोस्तों, कई बार आप ये भी समझते हैं कि इस वीडियो को दिखाने का हमारा पर्पस क्या है, लेकिन इस वीडियो को दिखाने का ये पर्पस है कि जानवर भी उतनी ही ज़्यादा महत्वता रखते हैं जितने इंसान रखते हैं। और ये आज कहीं ना कहीं दुखी ज़रूर है क्योंकि अपने परिवार वालों से बिछड़ चुका है, परिवार वालों तक इसको पहुँचाना है। तो अपील आप सभी लोगों से यही रहेगी, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। तो अब बड़ी बात यह है कि आप समझ सकते हैं कि जो जानवर होते हैं वो बेज़ुबान होते हैं, किसी को बता नहीं सकते, किसी को कुछ शो नहीं कर सकते, ना ही ये बेज़ुबान जानवर ये बता सकते हैं कि आखिर मैं आया कहाँ से।
आप इनसे ले सकते हैं।
और सबसे बड़ी बात ये है कि मैं डॉग लवर नहीं हूँ, लेकिन मुझे भी ये बहुत ज़्यादा क्यूट लग रही है। और सबसे बड़ी बात कि जितने भी व्यूअर्स इस वक्त इस वीडियो को देख रहे हैं वो शायद महसूस कर सकते हैं इसका इसका डर भी है, इसका दर्द भी महसूस कर सकते हैं, क्योंकि ये भी जिस परिवार में ये रहता है, जिन लोगों के पास ये रहता है, जो इनके मालिक होंगे, उनको कहीं ना कहीं याद कर रहा है, कहीं ना कहीं कोई ऐसी तकलीफ भी हो, हो सकती है जो ये अपनी ज़ुबान से तो देखिए बता नहीं सकता, क्योंकि बेज़ुबान जानवर होते हैं और इनके दर्द को समझना इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक बार जिन कॉन्टैक्ट नंबर पर आप शेयर कर सकते हैं कोई डिटेल, वो भी हम लेना चाहेंगे। सर, क्या नाम है आपका? आपको भी ये डॉग मिला है?
हाँ जी, Mahavir Sandhu, P R education solution से।
ji.
और सुबह नाइन थर्टी के आसपास ये मिले हैं।
हम्म
बाकी तब से मायूस हैं, इसको ब्रेड वगैरह मिल्क वगैरह दिए है।
हम्म
बाकी अपना यही होगा कि असली ओनर के पास ये पहुंच जाए, हमें भी संतुष्टि होगी और इसके लिए भी अच्छा होगा।
तो कहीं ना कहीं जो ओनर है इसका इस असली नाम भी उनको ज़रूर पता होगा, जो भी आएंगे कहीं ना कहीं ये ये पहचानता होगा अपने मालिक को।
बिल्कुल जी। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल पहचान तो होगा। हम पूरी वेरीफाई करने के बाद ही इसको हैंड ओवर करेंगे।
तो ये जो डॉग होते हैं ये बाघ वगैरह मतलब बिल्कुल भौंकते भी नहीं है, थोड़ा बहुत शांत होते हैं बिल्कुल।
नहीं, ये शांत होते हैं जी। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, ये, ये काफ़ी।
ये जो ये जो ब्रीड है ये पग पग ब्रीड है, ये पग ब्रीड है ये।
हाँ जी, हाँ जी, पग ब्रीड है।
पग ब्रीड है। कोई कॉन्टैक्ट नंबर सर आप एक बार बता दें। हालांकि पीआर एजुकेशन सॉल्यूशंस पर इस वक्त हम हैं। सर शॉप नंबर क्या है?
शॉप नंबर है three double seven Mughal canal Karnal.
हम्म तो अभी शॉप पर, शॉप क्योंकि तीन बजे देखिए बंद हो जाएगी, अगर शॉप क्योंकि तीन बजे तक अगर कोई नहीं आता फिर कहाँ लेकर जाएंगे?
हाँ जी।
नहीं, आपसे कांटेक्ट करके डॉग ले ले सकते हैं।
तो अभी हाँ जी, कांटेक्ट कर सकते हैं।
आप अपने कॉन्टैक्ट नंबर बता दीजिए एक बार।
कॉन्टैक्ट नंबर है nine zero five zero two three two two three two and other number is nine eight one three five
hmm
अपना एक देखो, अपना पता लग जाएगा।
seven three two three two.
And Shop number
ji ji ji.
Shop number three seven seven है, पी आर एजुकेशन सॉल्यूशंस के नाम से है, ग्राउंड फ्लोर पे है हमारा ऑफिस।
अगर यहाँ पर आप फिलहाल नहीं भी होते तो आपसे कांटेक्ट करके वो जो है एक बार।
सो आप कांटेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं एंड महावीर जी हैं और मैं भी हूँ।
हाँ हाँ। जी जी।
कुछ ऐसा मार्क वगैरह भी है जो आप
तो मार्क अभी आइडेंटिफिकेशन जब कोई ओनर आएगा तो
उनको बताई जाएगी?
तो तो उसके हिसाब से आपने कुछ देखा है उसमें कुछ ऐसा मार्क जरूर होंगे जो आप उनसे पूछेंगे एक बार कुछ ना कुछ।
उनको, हाँ तो देखो पग का फीचर्स एंड सारा सेम ही रहता है, ऐसा कोई आइडेंटिफिकेशन मार्क वगैरह तो वो खुद ही बता पाएंगे ताकि हम on the spot cross check कर सकते हैं।
हम्म हम्म। मार्क्स नहीं है तो। जी जी जी। तो कहीं ना कहीं मालिक को नाम तो पता होगा और इसको अपने मालिक के बारे में जरूर
सो हाँ, मालिक को नाम ज़रूर पता होगा।
तो फीमेल
नाम पता होगा।
तो let's see.
Female पग डॉग है, आप देख सकते हैं किस तरीके से सुबह से ही उदास होकर यहाँ पर बैठी हुई है। सबसे बड़ी बात यह है कि अच्छे लोगों की अभी भी दुनिया में कोई कमी नहीं है, क्योंकि जिस तरीके से जो ये शॉप वाले हैं इन्होंने दो लड़कों को को देखा था कि किस तरीके से वो साइकिल पर इसको कैरी करते हुए हड़बड़ाहट में आगे जा रहे थे। उन्होंने उनसे जांच पड़ताल करने की भी कोशिश की कि आखिर वो कहाँ से हैं, कौन लोग हैं और क्यों इसको कैरी किया है, कहाँ से किया है। हालांकि जो वो दो लड़के हैं उन्होंने ये जानकारी दी थी कि करनताल पार्क से इस डॉग को उठाया, लेकिन अभी ज़्यादा जानकारी तो तभी मिल सकती है जब इनके मालिक मिलेंगे। और हो सकता है करनताल पार्क में घुमाने को इसको लेकर आया हो और वहाँ पर ये कहीं गायब हो गई और वहाँ से उन लड़कों ने उसको कैरी कर लिया। और ये तो आ, बात का विषय, लेकिन बड़ी बात यह है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें ताकि इसके मालिक तक, इसके परिवार वालों तक, इसके जहाँ पर ये रहता है, जो घर वाले हैं उनके बारे में कोई जानकारी ज़रूर मिल सके। आप सभी लोगों से अपील रहेगी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें।
उसको कवर कर दो ताकि कॉन्टैक्ट नंबर रिटर्न में आ जाए।
आप देख रहे हैं I B N twenty four, मैं हूँ महक शर्मा, हरियाणा के Karnal से आप सभी के साथ लाइव। धन्यवाद।